Hello students, class seventh, exercise 15.2, question number first. Use isometric dot papers and make an isometric sketch for each one of the given shapes. इसमें जो शेप्स दिए गए हैं इनको आइसोमेट्रिक डॉट शीट पर हमें इनको तैयार करना है। आइए देखते हैं कैसे हम इसमें करते हैं। आइसोमेट्रिक शीट जो होती है उसमें एक चीज़ नोट कर लो, ये दो डॉट का जो बीच का है ये एक यूनिट है, एक unit that is one centimetre इसमें है गैप। ये भी वन सेंटीमीटर है, ये भी वन सेंटीमीटर है, ये भी वन सेंटीमीटर है, और इनको यदि हम ज्वाइन करते हैं तो ये भी वन सेंटीमीटर है। ये एक रोम्बस का शेप दिखाई दे रहा है, इधर ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ये इधर भी ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ये साइड, ये साइड, ये साइड इक्वल है, ये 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 सब इक्वल है। लेकिन यदि हम इस डायगोनल को मिलाते हैं इस रोम्बस के अंदर तो ये इसके इक्वल नहीं है, तो ये ऑल ये इक्वल है, ये ये वाला और ये डॉट और ये डॉट और ये डॉट। तो कभी भी हमें आइसोमेट्रिक शीट में इस तरह का डिस्टेंस को हमें नहीं लेना है यूनिट के अंदर जहां दिया गया हो। तो यहाँ पर एक ये क्यूबॉइड दिया गया है जिसकी ये सिक्स यूनिट है और ये लेंथ इसकी ब्रेड्थ है टू सेंटीमीटर, हाइट है थ्री सेंटीमीटर। तो आइए हम इसको कैसे करते हैं। लेंथ सिक्स है और ब्रेड्थ है इसकी टू, तो इसको देखें कैसे करें हम। ब्रेड्थ इस पॉइंट से ऐसे लेंगे हम वन टू, जैसे मैंने कहा कि ऐसे नहीं लेना, ये वन सेंटीमीटर से ज़्यादा होता है, तो टू हो गया। अब इधर को हमें लेना है ये सिक्स, तो इसको सिक्स डॉट चलेंगे हम यहाँ से one two three four five six. अब क्या करना है हमें इसमें आगे, अब हम हाइट लेंगे थ्री सेंटीमीटर, यहाँ से ऊपर को चलेंगे three point one two and three, यहाँ से भी थ्री, वन टू एंड थ्री, और यहाँ से भी थ्री, वन टू एंड थ्री। अब हम क्या करेंगे, इनको ज्वाइन करेंगे। ये लाइन इसके पैरेलल होगी और इधर इन डॉट को मिलाएंगे हम, ये इसके पैरेलल होगी। अब इसके पैरेलल ये टू यूनिट है तो यहाँ से टू यूनिट। अब हम क्या करेंगे, इसको मिलाएंगे, इसके पैरेलल ये जाएगा, देखिए one two three four five six. तो क्लियर हो गया है। हम यहाँ लिख रहे हैं ये, ये टू, ये सिक्स और ये थ्री, ये सेंटीमीटर है, हम यहाँ लिख रहे हैं, ये सेंटीमीटर में है, ये हमने मेंशन कर दिया यहाँ। तो ये पहला आपका कंप्लीट हो चुका है। अब लेते हैं हम दूसरा।
अब सेकंड में देखिए ये एट यूनिट है, ये इसकी जो ब्रेड्थ है ये टू यूनिट है और जो हाइट है वो टू यूनिट है। तो आइए देखते हैं इसको कैसे करेंगे। हम इसकी ब्रेड्थ लेते हैं टू यूनिट, वन टू, और ये है eight unit, length eight unit है, तो इसको हम इस तरह से लेंगे, two three four five six seven eight, eight unit हो गया। अब हम क्या करेंगे, हाइट लेंगे हम two unit, two unit height लीजिएगा, वन टू, यहाँ से भी टू यूनिट, वन टू, और यहाँ से भी टू यूनिट, वन टू। अब देखिए ये टू यूनिट हाइट लेने के बाद अब ये थ्री यूनिट है, तो अब हम इसको थ्री यूनिट लेंगे। यहाँ से हम क्या लेंगे, थ्री यूनिट इस साइड को, वन टू एंड थ्री, इसको भी थ्री यूनिट लेंगे, वन टू थ्री, इसको ज्वाइन करेंगे टू यूनिट, ये टू यूनिट है। इसके बाद जो हाइट है ये हम फिर थ्री, यहाँ से भी हम थ्री यूनिट लेंगे, वन टू थ्री, ये भी थ्री यूनिट है। अब यहाँ से हम ऊपर को जो हाइट है ये टू लिखा है यहाँ, लेकिन ये थ्री लेंगे हम, टू से नहीं होगा इसमें। यहाँ भी ये थ्री यूनिट है, यहाँ से लेकर यहाँ तो वन टू एंड थ्री, ये थ्री है, तो हम थ्री यूनिट लेंगे इसकी हाइट यहाँ से, one two and three, one two and three, यहाँ से भी three unit, one two and three. अब इसको मिला देंगे हम, ये ऊपर टू है, ये टू यूनिट, यहाँ से ये टू यूनिट, इस डॉट से इसके पैरेलल इधर को लाइन आएगी टू यूनिट, यहाँ से इसके पैरेलल ये यूनिट टू यूनिट। अब यहाँ से हम नीचे को लेंगे ये three unit, one two and three. अब यहाँ से देखिएगा आप, इस पॉइंट से हम टू यूनिट लेंगे, टू यूनिट, ये भी टू यूनिट है, यहाँ से टू यूनिट लेंगे ऐसे। और ये इसका जो ये पीछे वाला हिस्सा है ये थ्री यूनिट नहीं आएगा, यहाँ केवल वन यूनिट आएगा। आप देखेंगे ऐसे, क्योंकि ये बाकी टू यूनिट इससे इसके बैक साइड में आएंगे। तो इस तरह का ये आप इधर भी हम इसको मिलाएंगे टू यूनिट, जैसे यहाँ दिया गया है। तो ये सेकंड वाला जो है आपका ये कंप्लीट हो चुका है। अब देखिए इसका थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट में देखिए कैसे इसको सॉल्व करना है। इसमें कोई यूनिट नहीं दे रखी है, हम इसको टू टू यूनिट ले रहे हैं यहाँ पर। तो कैसे करेंगे देखिए, टू यूनिट हम ऐसे लेंगे, ऐसे टू यूनिट नहीं, पहले हम यहाँ से लेंगे हम इसको, ये तो बाद वाली लाइन जाएगी इसकी, पहले यहाँ से हम टू यूनिट ऊपर को लेंगे और टू यूनिट ऐसे लेंगे। अब इसके पैरेलल ये जाएगा टू यूनिट और फिर यहाँ से हम इसको मिला देंगे। ये वाला जो पोर्शन है ये वाला है, ये जो स्क्वायर यहाँ दिख रहा है, तो ये टू टू यूनिट का हमने स्क्वायर लिया है। यहाँ से हम फिर टू यूनिट लेंगे, ऐसे एक स्क्वायर और बनेगा यहाँ ये, और फिर इन दो यूनिट को मिला देंगे तो ये आपका ये ऊपर वाला स्क्वायर है जो यहाँ पर ये आपको दिख रहा है। ये वाला हम बना चुके हैं, ये वाला। अब ये ऊपर को लेना है हमने, ये इसको लेंगे हम थ्री यूनिट ऊपर को, तो यहाँ से हम थ्री यूनिट लेंगे, वन टू एंड थ्री, इस प्रकार से। और यहाँ से भी हम थ्री यूनिट लेंगे, वन टू एंड थ्री। इसके बाद इनको ज्वाइन करेंगे, यहाँ से हम इधर को थ्री यूनिट टू यूनिट लेंगे और इसके पैरेलल ये लेंगे हम टू यूनिट और इसको मिला देंगे। तो ये आप ऊपर वाला जो इसमें स्क्वायर है ये बन के तैयार हो गया है यहाँ पर। अब हम इसमें इसको ये वाला पार्ट जो है ये आप देख रहे हैं, ये वाला, ये वाली लाइन तो हमने ड्रॉ कर ली। अब ये इसमें देखो ये वाली लाइन ड्रॉ कर ली हमने और ये वाली भी कर ली। ये तीसरा जो है इसको लेंगे हम। अब इसको तीसरा किस प्रकार से करेंगे, इसको सीधे लेंगे नीचे को, इसमें कोई यूनिट हमें काउंट नहीं करनी, लेकिन इधर से ये जो लाइन आ रही है इस, इसके पैरेलल, तो इस तरह से मिला देंगे। ये आपका जो है थर्ड आइसोमेट्रिक डायग्राम कंप्लीट हो चुका है। अब लेते हैं हम अगला, इसका फोर्थ वाला पार्ट। इसमें देखिए ये स्टेयर्स बने हुए हैं। इसमें देखिए स्टेयर्स की जो लेंथ है वो फोर है और ये जो हाइट है ये टू है और ब्रेड्थ जो है ये भी टू है। तो इसको कैसे लेंगे हम फोर से, देखिएगा ध्यान से। यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे इसको, इस पॉइंट से हम लेंगे पहले इसकी लेंथ लेंगे four, one two three four, four हमने लेंथ ले ली। अब इसकी हम ब्रेड्थ ले लेते हैं टू वन टू, यहाँ से भी वन टू। अब इसके पैरेलल यहाँ से लाइन ड्रॉ करेंगे। अब यहाँ से हम टू लेंगे इसकी, ये हाइट है, ये लेंथ है वन टू थ्री फोर, यहाँ हम फोर लिख रहे हैं।
सेंटीमीटर, ये इसकी हाइट होगी टू यूनिट टू सेंटीमीटर। अब इस साइड में देखिएगा आप, ये हमने ले लिया इसकी ब्रेड्थ, अब लेंथ लेंगे, इसी के पैरेलल आएगा यहाँ से वन टू थ्री फोर और इसको ज्वाइन कर लें ऐसे। फिर यहाँ से फिर हम हाइट लेंगे two centimetre, one two one two और इसको फिर ज्वाइन कर देंगे ऐसे। ये आपका ये पहला सीढ़ी बन चुकी है, ये हाइट है। अब यहाँ से हम फिर ऐसे लेंगे विड्थ टू यूनिट, ये भी टू यूनिट, इसके पैरेलल इसको मिलाएंगे। अब हाइट लेंगे टू यूनिट, यहाँ से भी टू यूनिट, वन टू और इसको मिला देंगे, ये लाइन इसके पैरेलल है। अब देखिए हमारी पहली सीढ़ी, दूसरी, अब तीसरा देखना। अब ये विड्थ आएगी थर्ड सीढ़ी की स्टेयर की, ये देखिएगा इसको मिला देंगे तो ये कंप्लीट यहाँ हो चुका है। देखिए फोर यूनिट, ये भी टू यूनिट है, ये भी टू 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 है। ये इसलिए लिख रहे हैं ताकि आपको ये बनाने में आसानी रहेगी। अब यहाँ से हम एक सीधी लाइन नीचे को लेंगे यहाँ से, और एक लाइन इधर को लेंगे सीधी, डॉट को मिलाते हुए आएगा ये। इसी प्रकार से यहाँ से हम मिलाएंगे ऊपर को। ये आइसोमेट्रिक शीट हाथ से तैयार की गई है। यदि आप इसको रेडीमेड लेंगे तो आपका फिगर और बिल्कुल क्लियर आएगा। कोशिश की है हमने आइसोमेट्रिक शीट हाथ से बनाने की। तो ये, ये इसका फोर्थ पार्ट है, ये कंप्लीट हो चुका है। आप देख रहे हैं ये वाला, ये दिख रहा होगा आपको बिल्कुल स्टेयर्स। ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये फर्स्ट है, ये सेकंड है और ये थर्ड है। तो ये कंप्लीट हो चुका है, आप देख रहे हैं इसको। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.